राजस्तान में दिल को दहला देने वाला एक सड़क हाथसा हुआ है आपको बता दे के एक परिवार के आठ लोगों की सड़क हाथसे में दर्दनाक मोत हो गई हाथसे की सूचना पर स्पी ओंपरकाश, स्डीम सुखराम खोकर, डी एस्पी चंदर सिंग रावत सहीत, टोक सरकल के सभी थाना दिकारी और पूलिस जापता मोके पर पहुँचे और घायलों को निकल वाया हाथसे के बाद वहाँ परचीक पुकार भी मच गई, यहां यहां भी बता दे कि परिवार मध्य परदेश के राजगर का रहने वाला था और सभी खाटू शाम के दर्शन कर लोट रहे थे बीशन सड़क हाथसे में आट लोगों की मोत हो गई जबकि पांच गंभीर रूप से घायल हो गए हैं बता दे कि राजस्तान के टोक जीले में देराज सदर थाना अंतरगत नेशनल हाईवे पर एक भीशन सड़क हाथसा हुआ गनीमत रही की हाथसा एक तीन साल की बच्ची सुरक्षित रह गई हाथसे में ट्रेलर की टकर से खाटू शाम जी से लोट रहे एक परिवार के आठ लोगों की मोत हो गई गनीमत रही की एक आठ साल की बच्ची सुरक्षित मिली सभी टैक्सी गाड़ी में सवार थे पुलिस ने मोके पर पहुचकर गाड़ी में फसे लोगों को निकाल कर अस्पताल पहुचाया इस हाथसे में घायल हुए लोगों की हालत गंभीर होने के चलते उन्हें जैपूर रैफर कर दिया गया टोंक में कल देर रात करीब पोने दो बजे के करीब सदर धारां तरगत राश्टे राजमार्क बावन पर पक्का बंद शेत्र में एक तेज रप्ता ट्रेलर ने खाटु शाम जी के दर्शन कर MP लोट रहे दर्शनार्थ्यू से भारी फोस्टन गाड़ी को पीछे से टकर मार मोके पर पहुँची और क्रेंट और जैसी भी मंगवाकर घायलों को निकलवाकर अस्पताल पहुँचाया जहां कुछ ही अस्पताल पहुचने के बाद मोथ हो गई हाथसे में कुलाठ जनों की मोथ हुई है अस्पताल पहुचने के बाद घायलों की हालत गंबीर होने के प सुबह करीब टोक स्थित पक्का बंधा शेत्र एक होटल पर खाना पीने के बाद रवाना हुए थोड़ी दूर जाकर मजार वाली पुलिया पर हाथसा हो गया फिलाल मृतकों का पोस्ट मार्टम करवायजा रहा है बताते चले कि राजिस्तान में दर्दनाक सड़क हाथसा टककर से खाटटु शाम जिसे लोग रही परिवार के 8 लोगों की मोब हो गई सभी टैक्सी गाडी में सवार थे पुलिस ने मौके पर पहुचकर गाडी में फसए हुए लोगों को निकालकर अस्पाल पंचाया सूच्रा के बाद सदर्धाना पुलिस मौके पर पहुंची और जैसे भी मंगवाकर घायलों को निकलवाकर अस्पताल पहुचाया गया यहां कुछ की अस्पताल पहुचने के बाद मौध हो गई ऐसे ही लेटेस्ट परेपाने के लिए बैल आइकन को प्लिक करें हमारी चैनल को लाइफ शेर और सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करें